आज मैं आपको अपना कैंप दिखाता हूँ, कुछ इस टाइप का मेरा कैंप है। तो ये छोटी सी लाइफ है, इसमें पूरे सामने ना झील ही झील है और सामने बैजनाथ मंदिर है, बिल्कुल जैसे आपको वहाँ पे दिख रहा होगा। पता नहीं कैसे कमर में भी कुछ दर्द टाइप सा हो रहा है, पता नहीं कैसे। ये है ना, ये देखो, ये जितना वाइट वाइट है ना, पूरा हिमालय भाई, भयंकर बर्फ पड़ी हुई है। आपका कैची धाम आश्रम और मुक्तेश्वर मंदिर, नंदा देवी टेम्पल, सूर्य मंदिर और अभी। Hello good morning everyone, welcome back to the vlog. So भाई साहब आपका फिर से एक नए सफ़र में स्वागत है। अभी फ़िलहाल मैं रुका हुआ था बैजनाथ में। रात भाई एकदम भयंकर सीन हो गया था, कोई मतलब कैंपिंग करने के लिए मेरे को जगह ही नहीं मिली, क्योंकि नई नई जगह है ना भाई, पता नहीं होता हर किसी के बारे में। फिर फाइनली भाई जाके मेरे को ये पार्किंग मिली जहाँ पे मैंने कैंपिंग की रात में। ये गवर्नमेंट पार्किंग है जो बैजनाथ की है, जैसे मंदिर पे कोई आते हैं तो यहाँ पे पार्किंग वगैरह लगती है। तो अभी कोई यहाँ फेस्टिवल वगैरह ऐसा कुछ नहीं है, तो मेरे को पार्किंग में कोई दिक्कत नहीं हुई और मैंने इस तरह से यहाँ पर अपना कैंप किया। आज मैं आपको अपना कैंप दिखाता हूँ, कुछ इस टाइप का मेरा कैंप है। तो ये छोटी सी लाइफ है, इसमें भाई रहना पड़ता है मस्त आराम से। इसमें 2-3 बंदे आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। Then उसके बाद में देखो पूरा इधर से आपको दिखाता हूँ, कुछ इस टाइप से है। तो मतलब नेक्स्ट लेवल लाइफ है यार, मतलब कि ये भी जीने का एक मौका मिल रहा है, वो भी बहुत बड़ी बात है। तो फिलहाल अभी आपको मैं व्यू चेक कराता हूँ कि मैं कहाँ पे रहा था। तो भाई ये देखो पूरे सामने ना झील ही झील है और सामने बैजनाथ मंदिर है, बिल्कुल जैसे आपको वहाँ पे दिख रहा होगा। और इस साइड चले जाएंगे तो एक काली देवी का मंदिर है। मैं काली देवी के मंदिर पे भी गया था पहले, मेरे को किसी ने बोला कि आप उधर जाओ, वहाँ जाके आप कैंपिंग कर सकते हो। बट वहाँ क्या दिक्कत थी, मतलब थोड़ा सुनसान एरिया था, तो मेरे को थोड़ा कंफर्टेबल नहीं लगा, क्योंकि भाई ऐसा ही है कि यहाँ मेनली बाघ वाघ की दिक्कत है। बट यहाँ के जितने लोकल लोग मेरे को मिले हैं अभी तक, वो सब ये कहते हैं बोला बाघ का कोई ऐसा इशू है नहीं, बोला थोड़ा ज़्यादा ही अगर आप जंगल में चले जाते हो या फिर आप बहुत ज़्यादा रात में निकलते हो तो ज़्यादा इशू होता है, बाकी ऐसा कोई इशू है नहीं यहाँ पर, तो आप आराम से घूम फिर सकते हो। तो खैर फिलहाल अभी कुछ नहीं है, अभी निकलते हैं। अभी फ़िलहाल मैं बैजनाथ में हूँ, तो अभी जाता हूँ यहाँ पे एक मंदिर मेरे को बताया है और कोई घूमने की अगर यहाँ पे जगह होती है तो उसको एक्सप्लोर करता हूँ। अभी निकला हुआ हूँ घर से, काफ़ी टाइम हो गया मेरे को, 10-15 दिन ऑलमोस्ट हो गए हैं। तो अभी तक मेरी जर्नी काफ़ी अच्छी जा रही है, आप लोग मेरे को सपोर्ट भी कर रहे हो काफ़ी ज़्यादा। और स्पेशली भाई जो उत्तराखंड के भाई है ना, जो मेरे को मिलते हैं वो तो बहुत सपोर्ट करते ही करते हैं, वो चैनल भी सब्सक्राइब करते हैं और बाद में कमेंट भी करते हैं। तो thank you आप सभी लोगों का, आप मेरे को इस तरह से सपोर्ट कर रहे हो। और इन फ्यूचर अगर मेरे को उत्तराखंड आने का दोबारा से मौका मिलेगा, जिन जिन जगह से मैं निकल के जा रहा हूँ, तो कोशिश करूँगा दोबारा से वापस आने के लिए, आप लोगों से मिलने के लिए। और अभी फ़िलहाल बस निकलते हैं, थोड़ा भी उठूँगा अभी, क्योंकि अभी लगा लो कि जब तक नहीं जाता मैं यहाँ से, जब तक धूप वगैरह नहीं निकल जाती, क्योंकि यहाँ पर ठंड ना काफ़ी भयंकर होती है भाई। और सुबह हमने जितने भी पहाड़ है ना, यहाँ से हिमालय पूरा दिखता है। और लगा लो रात में मेरे को ठंड लगी थी बहुत भयंकर वाली। अभी मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ा स्लीपिंग बैग वगैरह ले लूँ, क्योंकि उससे थोड़ा गर्मी सी रहेगी तो बढ़िया रहता है, नहीं तो ऐसे तो मैं किकड़ जाऊँगा भाई, इसमें बुरी तरह से ठंड लगती है। क्योंकि ये ना पूरा ठंडा हो जाता है ये, और फिर then उसके बाद में बहुत ज़्यादा ठंड लगने लगती है और नीचे से भी फिर ऐसे ही हो जाता है इसमें। खैर कोई नहीं है, अभी देखते हैं, अरेंजमेंट करते हैं जैसे भी है। अभी फ़िलहाल आप लोग सब्सक्राइब करो चैनल को, लाइक करो, कमेंट करो, कमेंट में अपना नाम ज़रूर लिखना, मेरे को पता रहता है कि आप लोग कहाँ से हो, तो थोड़ा एक प्लस पॉइंट हो जाता है। और then इसके बाद में अभी निकलते हैं चाय वाय पीने के लिए। अपना ऑलमोस्ट 9:30 या 10 बजे के आसपास में जर्नी स्टार्ट करूँगा मैं यहाँ से। और आज मैं आगे जाने के लिए सोच रहा हूँ, अभी मैंने सोचा है कि बागेश्वर तक आज मेरा है प्लान कि अगर मैं बागेश्वर तक जा सकता हूँ तो जा सकता हूँ। ये बागेश्वर वो नहीं है जो बागेश्वर बाबा हैं, ये बागेश्वर उत्तराखंड में है जैसे, तो यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं, 60 किलोमीटर के आसपास में है। तो वहाँ पे आज जाने का मेरा प्लान है कि आज मेरी डेस्टिनेशन हो सकता है मे बी वही हो। और बाकी भाई डेस्टिनेशन का कुछ कंफर्म नहीं होता, क्योंकि सुबह उठते हैं और चलते चलते कहाँ तक पहुँच जाए, कहाँ बारिश आ जाए, कहाँ क्या हो जाए, कहाँ कैंपिंग करनी पड़े, तो ऐसा कंफर्म नहीं होता है। तो इसलिए आप लोग ना पूरा मेरा ब्लॉग देखा करो, आपको समझ में आ जाएगा। तो फाइनली भाई अपना मैंने कैंपिंग टेंट तो अपना हटा दिया है, बैग वैग सब कुछ तैयार हो गया है। अभी अपना चलते हैं, यहाँ से एक माता जी का मंदिर बताया है जहाँ से यहाँ का पूरा व्यू बहुत अच्छा दिखता है। तो खैर अभी वहाँ चल के अपना देखते हैं, एक्सप्लोर करते हैं वहाँ पे। अभी फ़िलहाल पूरा ये हो गया, पता नहीं कैसे कमर में भी कुछ दर्द टाइप सा हो रहा है, पता नहीं कैसे लेफ्ट साइड में बहुत, पता नहीं हो सकता है वेट की वजह से हो। अभी 10:30 बज गए। वैसे तो मैं उठ गया था, जल्दी उठ गया था, क्योंकि पूरी रात और लगा लो 4-5 बजे के बाद में मेरे को नींद नहीं आई है, क्योंकि यार नीचे ना ये ठंडा लगता है काफ़ी ज़्यादा और मेरे पास में स्लीपिंग बैग है नहीं, तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। अभी मैं सोच रहा हूँ कि मैं रुड़की चला जाऊँ, वहाँ पे स्लीपिंग बैग लेके then उसके बाद मैं आगे जाऊँ, क्योंकि यार यहाँ पे ना काफ़ी सारी चीज़ें जो है कॉस्टली मिल रही है बहुत ज़्यादा, तो इतना <laughs> तो यहाँ पे सही नहीं है। तो सोच रहा हूँ रुड़की जाऊँ, रुड़की में ले लूँगा, और थोड़ा वहाँ भैया भी हैं तो थोड़ा अपना कपड़े वपड़े भी धो लूँगा अच्छे से, और थोड़ा आराम भी हो जाएगा। व्लॉग्स वगैरह भी हैं वो भी सब एडिट हो जाएंगे। तो अभी फ़िलहाल काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो माइंड में अभी चल रही हैं। फिलहाल चलते हैं, अपना बैग तैयार हो गया है। और जिस किसी को ये ईजी लगता हो ना कि भाई ये बहुत ईजी है, हर कोई कर सकता है, तो भाई आ जाना और मेरे साथ में ज़्यादा नहीं 4-5 किलोमीटर करके देख लेना, पता चल जाएगा। कम से कम कुछ नहीं तो अप्रोक्स मेरे पास में 30 से 35 किलो वेट है इस टाइम पे। ये देख रहे हो उस टाइम पे इसमें कितना, ये देखो, ठीक है ना। ये इजी लगता है मेरे भाई, इजी है नहीं कुछ भी, बस ये है कि अपनी किस्मत अपने आप बनानी पड़ती है। तो इसीलिए निकले हुए हैं, मेहनत कर रहे हैं। अब आप लोग सपोर्ट करोगे तो बस देखते हैं क्या होता है। फिलहाल अभी निकलते हैं। अभी ना भाई जहाँ पे मेरे को जाना है वो है कोट ब्राह्मणी मंदिर, जो कि देख रहे हो आप यहाँ पे देखो, ये वो रहा सबसे ऊपर है वहाँ जाके। और भाई इस जगह इस टाइम जहाँ मैं खड़ा हूँ यहाँ से मैं एक ऐसी चीज़ देख रहा हूँ, मतलब कि अनएक्सपेक्टेड थी मेरे लिए। <laughs> यहाँ से बिल्कुल सामने हिमालय दिख रहा है भाई, ये देख रहे हो, मैं जूम करके दिखाता हूँ आपको। ये देखो भाई, ये है ना, ये देखो, ये जितना वाइट वाइट है ना, पूरा हिमालय भाई, भयंकर बर्फ पड़ी हुई है, नेक्स्ट लेवल लग रहा है भाई यहाँ से तो। इसीलिए यहाँ पे ठंड काफ़ी ज़्यादा रहती है क्योंकि हिमालय की हवाएं वगैरह चलती है। और बिल्कुल सामने यार देखो मस्त लग रहा है भाई, इधर इधर से काले काले से वो लग रहे हैं सब पहाड़, और उस साइड में देखो पूरा हिमालय। <laughs> नेक्स्ट लेवल चीज़ है भाई, मस्त है भाई। कुछ दिन में तो उधर ही पहुँच लेंगे अपना धीरे धीरे करके केदारनाथ, तो जब तो आराम से मस्त देखेंगे एकदम। <laughs> और फिलहाल अभी चलते हैं ऊपर, मंदिर है बस ऑलमोस्ट आ ही गया। और यहाँ से इस टाइप का कुछ रास्ता है। यहाँ ये कहते हैं कि बहुत भयंकर मेला लगता है यहाँ पे, मतलब काफ़ी ज़्यादा मान्यताएं हैं। तो फिलहाल अभी चलते हैं, देखते हैं कैसी जगह है। मेरे लिए तो सब कुछ अभी एक्साइटेड ही है। <laughs> तो फिलहाल मज़ा आ रहा है, चल रहे हैं। बस थोड़ा पता नहीं राइट हैंड में बैक में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, शायद हो सकता है बैग वगैरह की वजह से हो, क्योंकि कंटिन्यू जब से अभी निकला हूँ 15 दिन हो गए मेरे को, मैं चली चली रहा हूँ, चली चली रहा हूँ। और बैग भी काफ़ी ज़्यादा हैवी है, और जितनी बार उठाते हैं ना <laughs> उतनी बार ज़्यादा हैवी लगता है। चलो खैर कोई नहीं, पानी वानी भरना है अभी, ऊपर से पानी भी लेना है, थोड़ा कहीं ब्रूस वगैरह भी करेंगे, क्योंकि अभी अभी सुबह सुबह उठा हूँ और चल दिया हूँ, वही सांस फूलने लगा यार, देख रहे हो चढ़ाई। तो फाइनली भाई मंदिर पे तो आ गया हूँ मैं, बहुत ज़्यादा ऊपर था, हालत बहुत ज़्यादा बुरी हो गई, पूरी जैकेट देख रहे हो पूरी पसीने में हो गई, उधर रख दी मैंने। और ये सबसे पहले ऊपर आके लिया भाई पानी मैंने, कोई कम से कम कुछ नहीं तो भाई जब से मैं उत्तराखंड में हूँ, पहाड़ों पे चल रहा हूँ, कम से कम 7-8 लीटर पानी मैं डेली का पी जाता हूँ भाई। बहुत भयंकर हाल है क्योंकि पसीना भी तो बहुत ज़्यादा आता है अभी मेरे को। अभी देखो ये इस टाइप का मंदिर है, ये इसको बोलते हैं कोट ब्राह्मणी मंदिर। अगर मैं कहीं गलत हूँ तो मेरे को कमेंट में बता देना। तो मेरे को कोट ब्राह्मणी मंदिर बताया है। और ये इस तरह से ऐसे करके है भाई पूरा। यहाँ से भी ऊपर जाऊँगा, ऊपर से पूरा का पूरा हिमालय का व्यू दिखता है, सिर्फ उसी के लिए आया हूँ यहाँ पे, और एक माता जी के दर्शन करने के लिए। बाकी ये लगा लो भाई, हिम्मत नहीं थी बिल्कुल भी, कोई कमर में ना बहुत भयंकर दर्द हो रहा है मेरे, शायद हो सकता है नचका वचका आ गया है कुछ, बट देखते हैं जैसे भी है। <laughs> भाई चल रही है अपनी गाड़ी, राम नाम पे चल रही है, पता नहीं अपना क्या होगा भाई। बस खैर भाई थोड़ी देर बैठा हूँ, फिर अभी अंदर जाके दर्शन करूँगा माता जी के, फिर उसके बाद में ऊपर जाके हिमालय देखता हूँ यहाँ से। बस भाई
Calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string.
देखो भाई जस्ट बिल्कुल मेरे सामने ना वो देखो वो है हिमालय, जहाँ बिल्कुल वाइट वाइट दिख रहा है, बिल्कुल सामने है। तो लगा रहे हो क्या नेक्स्ट व्यू है। और मैं यहीं कहीं नीचे से आया हूँ, मुझे चलता हुआ इस साइड से कहीं से, तो लगा लो भाई कितना नीचे जाके है ऊपर पहाड़ पे। और ये भाई मंदिर का सबसे ऊपर वाला हिस्सा है, नीचे मंदिर है। और ये कुछ इस टाइप का भाई यहाँ से पूरा का पूरा व्यू दिख रहा है, देख रहे हो, देख लो जो उतना दूर तक देख सकते हो उतना दूर तक यहाँ से दिख जाएगा।
जटाटवीगलज्जलप्रवाहपावितस्थले गलेवलम्ब्य लम्बिताम्बुजङ्गतुङ्गमालिका चकार चण्डताण्डवं तनोतु नः शिव शिव।
यात्रा मेरे को केदारनाथ जाना है जी। हाँ जी, Bulandshahr से स्टार्ट किया केदारनाथ तक के लिए, केदारनाथ, हेमकुंड साहिब, तुंगनाथ। जी जी जी, अभी इधर ऊपर निकल जाऊंगा। अभी इधर से घूम के आया था आपका कैंची धाम आश्रम और मुक्तेश्वर मंदिर, नंदा देवी टेम्पल, सूर्य मंदिर, और अभी यहाँ पे नंबर लगा। <laughs> ऐसे है। तो भाई लोग जब कभी कोई पूछता है ना कि भाई पैदल चल के आए, तो भाई मतलब एकदम वैसा हो जाते हैं, चौक होते हैं ना जी, एकदम एक्साइटेड, चौक भौक हो जाते हैं। बोला भाई इतनी दूर से पैदल चल के कैसे आ गए तुम। <laughs> तो भाई लेकिन बस आ गए यार। अभी तो बहुत दूर की जर्नी है जो मेरे को कंप्लीट करनी है। यहाँ से ऑलमोस्ट कुछ नहीं तो 200 किलोमीटर तो अभी केदारनाथ ही है। तो खैर कोई नहीं, अभी फ़िलहाल भाई ये मंदिर देखो, देख रहे हो, यहाँ उत्तराखंड में ना ज़्यादातर मंदिरों में ये ज़्यादा मिलेंगे, घंटियाँ बहुत बांध के जाते हैं लोग, देख रहे हो, पूरे मिलेंगे इधर। सो भाई ये था कुछ इस प्रकार से मंदिर, ये देख सकते हो कितना ऊंचा मंदिर यहाँ बना हुआ है और बाहर का नज़ारा कुछ इस प्रकार है। फिलहाल अभी चलते हैं हम आगे के लिए। अब मेरे को जाना है यहाँ से बागेश्वर के लिए, तो बागेश्वर यहाँ से अप्रॉक्स 20 किलोमीटर है। तो अभी देखते हैं, पहले तो नीचे उतर जाए, उसके बाद में आए कि सोचते हैं अभी धूप वगैरह हो रही है, कुछ खाया भी नहीं है, कुछ खाना पीना खाते हैं, कुछ चाय वाय पीते हैं, then उसके बाद में आए की यात्रा की जाएगी। अब फिलहाल चलें अपना। जय श्री राम।
Cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.